नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे आइशर मोटर के शेयर में 3 अप्रैल के लिए हमें कौन सी कौन सी लेवल से टारगेट को फॉलो करने की आवश्यकता है। दोस्तों नोटिस कर सकते हैं आपके सामने आइशर मोटर क्लियरली एक डाउन ट्रेंड में कंटिन्यू करता आपको यहाँ से नजर आ रहा है। और दोस्तों देख सकते हो स्टॉक यहाँ पे किस तरीके से अपना ट्रेंड लाइन को जो है रेजिस्टेंस बनाया कि यहाँ पे इस तरीके से जो है नीचे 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 आता हुआ आपको देखने को मिल रहा है। जब स्टॉक अपना इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट करेगा तभी यहाँ से आपको ऊपर जाने का संभावना देखने को मिलेगा। और जब तक स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के नीचे ट्रेड करे तब तक आपको यहाँ पे गिरावट ही नजर आएगा। दोस्तों अभी कंडीशन के लिए अगर इस पर आप नोटिस करेंगे तो स्टॉक आपके सामने डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट लगा हुआ है और इसमें जो आपको सपोर्ट लाइन फॉलो करने की आवश्यकता रहेगी 2839 या 2840 का सपोर्ट लाइन को फॉलो करना चाहिए। और इसमें जो आपको रेजिस्टेंस लाइन दोस्तों देखने को मिलेगा अभी के लिए आपको 3075 का रेजिस्टेंस को फॉलो करना है। अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस आपको फॉलो करने की आवश्यकता रहेगा 3204 का। अगर इसको ब्रेकआउट करे तो फिर 3345 को फॉलो करने की आवश्यकता है। दोस्तों अगर आप इसमें नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन की लेवल्स देखना चाहते हैं कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए आपको कौन सी कौन सी लेवल्स को फोकस करना चाहिए तो उसके लिए आपको सपोर्ट लाइन फॉलो करना रहेगा 2918 को। और दूसरा आ, अगर सपोर्ट लाइन देखना चाहेंगे तो रहेगा दोस्तों यहाँ पे 2888 का। और दोस्तों इसमें जो आपको रेजिस्टेंस लाइन देखने को मिलेगा रेजिस्टेंस लाइन रहेगा यहाँ पे 2973 का। अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो फिर 3003 का रहेगा। तो इन्हीं लेवल्स पे दोस्तों ध्यान रखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। धन्यवाद।